डेली क्वेश्चंस का सीरीज में आपका स्वागत है। आज हम लोग मार्क करेंगे ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटीज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। हमारा एक्सरसाइज 21A का जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो ये रहा, आप देखें और इसको मार्क करें जल्दी जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 14, क्वेश्चन नंबर 14 में कहा गया है cosec A plus sine A multiply cosec A minus sine A equal to cot square A plus cos square A. बहुत आसान है, A plus B A minus B के फॉर्मेट में तोड़ लीजिएगा, इसको आप मार्क करें, इसको सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। Question number 16, cos A plus sine A का whole square cos A minus sine A का whole square equal to two. ये भी बहुत आसान है, इंपॉर्टेंट भी है, इसलिए इसको मार्क कीजिएगा। Question number 17, cosec A minus sine A sec A minus cos A tan A plus cot A, इस तीनों का जो प्रोडक्ट है ये होगा माइनस वन। ये भी बहुत आसान है, ये तो कैसे सॉल्व होगा ये हम आपको बता दे रहे हैं, यहीं पे एक्सप्लेन कर दे रहे हैं। ए प्लस बी के होल स्क्वायर में, ए माइनस बी के होल स्क्वायर में तोड़ना, सॉल्व करना, आइडेंटिटीज रखिएगा और आंसर ले आइएगा। क्योंकि यहाँ पे देखो cos square A plus sine square A plus two cos A sine A, यहाँ पे क्या हो जाएगा cos square A plus sine square A minus two cos A sine A, तो plus two cos A sine A minus two cos A sine A यहाँ यहाँ से कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे बचेगा cos square A sine square A जिसका वैल्यू वन होता है, यहाँ पे cos square A sine square A जिसका वैल्यू क्या होता है वन होता है। नेक्स्ट भी बहुत आसान था, आप इजीली सॉल्व कर लोगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बेस फॉर्म में कन्वर्ट कीजिएगा, जहाँ पे फॉर्मूला होगा वहाँ पे वो आपको नियम कानून सब कुछ पता है, बहुत आसानी से आप इसको डील कीजिएगा। देखो उसके बाद जो अगला सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर 20, जो कि आपसे बताया गया है sec A minus tan A by sec A plus tan A equal to one minus two sec A into tan A plus two tan square A, ये होता है। यहाँ पे काम क्या होगा, यहाँ पे काम ये होगा बच्चों, ऊपर नीचे sec A minus tan A से मल्टीप्लाई करना होगा। क्यों? क्योंकि नीचे क्या है sec A plus tan A और sec A minus tan A से अगर मल्टीप्लाई कर लेंगे तो A plus B A minus B के फॉर्मेट में आएगा, यानी कि ओवरऑल अगर मिला लें तो नीचे क्या होगा A square minus A square minus B square, यानी कि sec square A minus tan square A, जिसका वैल्यू क्या होता है वन होता है, नीचे वन आ जाएगा, ऊपर आप सॉल्व कर लोगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 21, ये भी क्या है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको दिख रहा होगा, मे भी शायद देखने में परेशानी नहीं हो रही होगी, ठीक है, और अगर देखने में दिक्कत हो रही है तो थोड़ा सा क्वालिटी को बढ़ा लीजिए, ठीक, क्योंकि ये वीडियो किसी और कैमरे से शूट किया जा रहा है। देखो sine A plus cosec A का whole square plus cos A plus sec A का whole square equal to seven plus tan square A plus cot square A, ये होता है। इसको आपको प्रूफ करना है, इसको ए प्लस बी के होल स्क्वायर में तोड़िए, इसको ए प्लस बी के होल स्क्वायर में तोड़िए, सॉल्व कीजिए, आपके पास आंसर आ जाएगा। आगे देखिए 2017 में पूछा हुआ question, question number 34, sine theta minus two sine square sine cube theta by two cos cube theta minus cos theta equal to tan theta होता है। इसको बनाने का भी आसान तरीका है, ऊपर क्या करना है, ऊपर साइन थीटा कॉमन लेना, नीचे कॉस थीटा कॉमन लेना, sine theta by cos theta क्या होता है टेन थीटा होता है, बाकी सारा जो टर्म्स बचेगा उसको मॉडिफाई करके आप उसको कैंसिल आउट करोगे। हालांकि ये सवाल 2017 में पूछा गया है, इसलिए इसकी कम संभावना बनती है, लेकिन ये नहीं बोल सकते कि इसकी संभावना नहीं बनती है, यही कारण है कि ये आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है।
इसके बाद question number thirty eight, one plus cot A minus cosec A multiply one plus tan A plus sec A, इन दोनों का जो प्रोडक्ट होता है ये होता है टू। इसको भी आपको सॉल्व करना काफ़ी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट। अगर ये सवाल की बात कर ले तो ये बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप सॉल्व करोगे, यहाँ से आंसर आप निकालोगे। आगे सुनिए, इसके बाद आपका question number forty two, forty three, forty five, forty seven, इसको भी आपको मार्क करना है। देखो ओवरऑल बात करें इस एक्सरसाइज में तो एक दो तीन चार पाँच और छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह क्वेश्चन यहाँ से मार्क कराए गए हैं आपको। इंपॉर्टेंट इसलिए हो जा रहा है ना, आपने कहा था सर पाँच ही क्वेश्चन ग्यारह मार्क करा रहे हो, कैसे प्रैक्टिस करेंगे। देखो बच्चों एक्चुअली बात ये है ना कि यहाँ पे क्वेश्चंस भी बहुत ज़्यादा हैं, तो दस ग्यारह क्वेश्चन तो प्रैक्टिस करना एकदम आम बात हो जाएगी, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो ये बुक के वो क्वेश्चन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर बुक में क्वेश्चन कहीं से आना चाहिए तो इस टाइप के या ऐसे ही क्वेश्चन आने चाहिए, इसलिए इसको मार्क कराया गया है। सो प्लीज़ मार्क करके इसको प्रैक्टिस करने का कष्ट जरूर करें। एक्सरसाइज बी हालांकि बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके बाद भी आप क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर थ्री प्रैक्टिस के लिए कीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन नंबर वन ये आखिरी टाइम 2003 में पूछा गया है, इसके बाद ये पूछा नहीं गया। इस साल इसको पूछा जाने का संभावना कम बनता है, लेकिन बनता है, तो इसलिए question number one, question number three, इन दो क्वेश्चन को और, को और क्या करना है, प्रैक्टिस कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट देखो ट्वेंटी वन सी पोर्शन में नहीं है, और अगर हो जाए ठीक है तो वैल्यू पुट करने वाला है, कंप्लीमेंट्री वाला है, इसको आप सॉल्व कर सकते हो इजीली। अगर करना है जस्ट फॉर प्रैक्टिस तो एक क्वेश्चन ये कर लीजिए, ठीक है, और एक क्वेश्चन ये कर लीजिए जस्ट फॉर प्रैक्टिस, अगर करना है तो, अगर नहीं करना है तो कोई बात नहीं, क्योंकि ये सिलेबस में है नहीं, लेकिन कर सकते हैं आप जस्ट फॉर प्रैक्टिस। और यहाँ से कोई एक क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिए, कोई एक, ताकि आपको याद हो जाए कि कैसे वो सॉल्व हो रही है। तो बहुत आसान है, यहाँ पे आपको पता है साइन सिक्सटी का वैल्यू क्या होता है, कॉस थर्टी का वैल्यू क्या होता है, कॉस सिक्सटी का वैल्यू क्या होता है, साइन थर्टी का वैल्यू क्या होता है। वैल्यू पुट करना है, सॉल्व करना और आंसर निकाल लेना, ये बहुत ईजी है। क्वेश्चन नंबर सेवन का वन टू एनी वन, कोई भी वन, ठीक है। एक्सरसाइज ट्वेंटी वन डी ये तो सिलेबस में ही नहीं है, ठीक है, यहाँ से पूछा भी नहीं जाता, इसलिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। इसके बाद हमारे पास रह गया मिसलेनियस एक्सरसाइज। मिसलेनियस एक्सरसाइज में आप काम कर सकते हो, वो है क्वेश्चन नंबर वन का थ्री, दिख रहा है, अगर नहीं दिख रहा है तो लो थोड़ा सा और ऊपर कर देते, क्वेश्चन नंबर वन का क्या थ्री, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारे पास निकल के आएगा question number eleven, eleven one plus bracket sec A minus tan A का whole square by cosec A bracket sec A minus tan A, इस पूरे को सॉल्व करके आपको देना है, टू टेन ए होता है, इस पूरे को सॉल्व करना है। इसके बाद हमारे पास जो आंसर क्वेश्चन अब अगला निकल के आएगा वो निकल के आएगा सेवनटीन नंबर, इसको भी आप सॉल्व कीजिएगा, मेरे पास सही तरीके से दिख नहीं रहा है, यहाँ है one plus tan A plus sec A bracket close one plus cot A minus cosec A equal to two होता है। ये तीन क्वेश्चंस इस एक्सरसाइज से आपको क्या करना है और सॉल्व करना है। ओवरऑल मिलाया जाए तो इस एक्सरसाइज में करीब करीब बारह तेरह क्वेश्चंस आपको दे दिए गए हैं, जिसको क्या करना है प्रैक्टिस करना है। और एक बात और याद रखो बच्चों, इन क्वेश्चंस के अलावा जो क्वेश्चंस आपको ग्रुप में दिए जाएंगे उनको भी प्रैक्टिस करना है। तब तक के लिए all the best, have a good day, Radhe Radhe.